तो अब हम लोग देखेंगे सबसे पहले क्या, Meiosis I का Prophase I, है ना, Prophase I की स्टडी शुरू करते हैं। तो Prophase I जो है सबसे बड़ा टाइम लेता है, सबसे ज़्यादा समय लेता है Prophase I। यह लॉन्गेस्ट ड्यूरेशन है। कैसा है? लॉन्गेस्ट ड्यूरेशन, ये याद रखना है। सबसे ज़्यादा टाइम अगर Prophase I, metaphase I, anaphase I, telophase I या माइटोसिस देख लो, किसी में भी देख लो, तो सबसे ज़्यादा समय अगर कोई लेता है तो कौन लेता है? Prophase I। और ये बहुत ज़्यादा समय लेता है और बहुत कॉम्प्लेक्स है, और कॉम्प्लेक्सिटी भी उतना ही है, even longer and more complex, ठीक है ना, देन that of mitosis. जितना आसानी से हम लोग माइटोसिस को पढ़ लिए थे ना, उससे ये ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है। करीब करीब 100 से 200 गुना ज़्यादा समय लेता है यह माइटोसिस से। क्लियर? यानी माइटोसिस अगर एक मिनट में होगा तो ये समझ लो 100 से 200 मिनट में होगा। क्लियर? तो इतना ज़्यादा इसका लंबा टाइम है Prophase I का, केवल Prophase I का या लॉन्गेस्ट ड्यूरेशन लेता है। और इसीलिए इसको हम लोग 5 सब फेजेज में डिवाइड कर देते हैं, ठीक है ना, 5 सब फेज में डिवाइड किए ताकि पढ़ने में आसानी हो, on the basis of chromosome behaviour. और डिवाइड करने का एक ही आधार है, क्रोमोजोम का नेचर। जैसे कि अगर हमारा नेचर बदलता है ना, कभी हम बच्चा हैं तो कभी हम बड़ा हो गए, फिर, फिर हम गुरुजी बन गए, पिताजी बन गए और पुत्र भी हैं, ठीक है ना। तो सब नेचर के अनुसार हमारा डिवीजन होता है कि भाई यहाँ पर आपका ये रोल, यहाँ पर ये रोल, यहाँ पर ये रोल। तो उसी तरह से क्रोमोजोम के बिहेवियर के अनुसार कि हमेशा क्रोमोजोम का बिहेवियर चेंज हो रहा है, उसको पकड़ा गया और उसके आधार पर Prophase I को 5 भाग में डिवाइड किए, ठीक है। Meiosis I को 4 भाग में डिवाइड किया गया, लेकिन Prophase I को 5 भाग में। सोचिए कितना बड़ा है। फर्स्ट हो गया लिप्टोटिन, अभी बताए थे, सेकंड जाइगोटिन, थर्ड पैकेटिन और फोर्थ डिप्लोटिन और फिफ्थ डायाकाइनेसिस। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कौन सा, लिप्टोटिन, जिसे कि हम लोग कहते हैं क्या, लिप्टोनेमा, है ना। तो let's see लिप्टोटिन या जिसे कि हम लोग ऑल्सो कहते हैं लिप्टोनेमा। और इसका एक नाम और है, लिप्टोटिन को लिप्टोनेमा भी कहते हैं और इसको ऑल्सो कहते हैं थिन थ्रेडेड स्टेज, क्योंकि इसमें पतले पतले धागे की तरह क्रोमोजोम्स बनते हैं, है ना। यानी रुई से धागा बन रहा है, रुई से क्या बन रहा है, धागा बन रहा है। क्रोमोजोम जो रुई की तरह लुगदुड़ा रहता है वो धागे की तरह अब धागा बनना शुरू हो गया मशीन में जाकर। तो इसीलिए इसको हम लोग कहते हैं क्या, थिन थ्रेडेड स्टेज। यदि आपको एग्जाम में आ जाए कि थिन थ्रेडेड स्टेज किसमें पाया जाता है, तो लिप्टोटिन या लिप्टोनेमा इसका नाम है।
इसमें होता क्या है, तो सबसे पहला क्या होगा कि वॉल्यूम ऑफ न्यूक्लियस इंक्रीज करेगा। यहाँ न्यूक्लियस का वॉल्यूम इंक्रीज करता है। फर्स्ट स्टेज है तो सबसे पहले न्यूक्लियस का ही वॉल्यूम बढ़ेगा, है ना, उसके बाद आगे का प्रोसेस शुरू होगा। और फॉर्मेशन ऑफ एस्टर, और एस्टर का भी फॉर्मेशन होता है जैसे कि माइटोसिस में होता है। तो दो काम हो गया, एक आपका न्यूक्लियस का वॉल्यूम बढ़ा और दूसरा एस्टर का फॉर्मेशन हुआ जैसे कि माइटोसिस में होता था। जब ये हो गया तो अब जो न्यूक्लियर क्रोमेटिन रहता है, धागा बन गया तो न्यूक्लियर क्रोमेटिन उसे कहने लगे, तो उसका क्या होगा, कंडेंसेशन होगा। क्लियर? मतलब कि रू-, ऊन खरीदाया तो ऊन पूरा छितराया हुआ था तो उसको सुलझा करके गोला बनाना शुरू हुआ, यानी इसको कहते हैं क्या, कंडेंसेशन ऑफ न्यूक्लियर क्रोमेटिन। ठीक है, तो ऊन का गोला जो बनाते हैं ना, वही प्रोसेस है न्यूक्लियर क्रोमेटिन का कंडेंसेशन बाय डिहाइड्रेशन। अब होता कैसे है यह कंडेंसेशन, हम लोग की तरह नहीं होता है, सिर्फ उसमें से वाटर निकाल दो यानी डिहाइड्रेशन कर दो। ठीक है, तो डिहाइड्रेशन के द्वारा उसका कंडेंसेशन हो गया, सिकुड़ गया, जरी सुन हो गया। इतना सा पहले फूला हुआ था वो सिकुड़ करके गोला की तरह जरी हो गया, तो वो कंडेंसेशन न्यूक्लियर क्रोमेटिन का होता है डिहाइड्रेशन के द्वारा। और ये कहाँ होता है, लिप्टोटिन में। तीसरा देख रहे हो, वन गुण देखा, टू प्रॉपर्टीज देखा, थर्ड प्रॉपर्टीज लिप्टोटिन का। ओके, और उसका क्या होगा, स्पाइरलाइजेशन होगा, है ना, स्पाइरल की तरफ से बाइंडिंग होगा into species specific number of chromosomes. अब ये देखिए, इनटू स्पेसीज स्पेसिफिक, हर एक स्पेसीज में, प्रत्येक स्पेसीज में अलग-अलग नंबर ऑफ क्रोमोजोम्स होता है, तो उसी के तरह स्पाइरलाइजेशन भी यहाँ हो जाता है कि कौन सा स्पेसीज में कितना नंबर ऑफ क्रोमोजोम्स होना है, वह काउंटिंग जो होगा क्रोमोजोम्स का वो यहाँ लिप्टोटिन में हो जाता है। क्लियर? तो ये स्पाइरलाइजेशन भी कहाँ होता है, स्पेसिफिक नंबर ऑफ क्रोमोजोम्स का, लिप्टोटिन में। ओके, ये भी हो गया। Each chromosome is formed of two sister chromatids, और प्रत्येक क्रोमोजोम जो होगा वो दो सिस्टर क्रोमेटिड्स का बना होगा। कितने का? दो सिस्टर क्रोमेटिड्स, यानी दो डंडे के बने रहेंगे प्रत्येक क्रोमोजोम्स। ठीक है, बट स्टिल अपीयर्स सिंगल, लेकिन देखने में लगेगा कि एक ही है, दो डंडा है लेकिन दोनों सट के देखने में लगेगा कि एक ही है। एंड लॉन्ग थ्रेड लाइक, और लंबा धागा की तरह है। Each has a linear series of darkly stained beads called chromomeres, और प्रत्येक के पास लीनियर सीरीज होता है of darkly stained beads called chromomeres. यहाँ बीड्स रहेगा जिसको कि क्रोमोमेयर्स कहते हैं।
क्लियर है? तो ये हुआ लिप्टोटीन, ठीक है ना। लिप्टोटीन में क्या होगा, क्रोमोजोम्स जो होंगे दो सिस्टर क्रोमेटिड्स रहेंगे, टू सिस्टर क्रोमेटिड्स रहेंगे और क्रोमोमेयर्स भी रहेंगे। क्लियर? जो कि लगेंगे देखने में एक ही है, लेकिन वास्तव में क्या रहते हैं, दो रहते हैं। बीच में अंगूठी डाल करके दोनों को जोड़ दिया गया, चल दोनों को शादी हो गया। क्लियर? उसके बाद लिप्टोटीन के बाद सेकंड प्रोसेस कौन सा है, जाइगोटीन। और जाइगोटीन को हम लोग ऑल्सो कहते हैं योक्ड थ्रेडेड स्टेज। क्या कहते हैं? Yoked threaded stage, sorry yoked, yoked threaded stage कहते हैं किसी जाइगोटीन को। और लिप्टोटीन को हम लोग क्या कहते थे? थिन थ्रेडेड स्टेज। ध्यान दीजिएगा, लिप्टोटीन को मैंने कहा था थिन थ्रेडेड स्टेज, है ना, लेकिन जाइगोटीन क्या है? जाइगोटीन जो है वह हमारा है योक्ड थ्रेडेड स्टेज, यानी अब थोड़ा और गाढ़ा, गाढ़ापन बढ़ गया। दूध जैसे खोलाते हैं ना, तो जैसे जैसे खोल रहा है उसे उसे गाढ़ा होते जा रहा है वैसे ही। इट इन्वॉल्व्स, इसमें क्या होगा, पहला, सबसे पहला तो क्या होगा, दोस्ती होगा, है ना, मियाँ बीवी का दोस्ती हो गया, शादी हुआ। पेयरिंग, पेयरिंग होगा, विवाह होगा, शुभ विवाह। शुभ विवाह जो होता है पेयरिंग, जिसको कि हम लोग कहते हैं पेयरिंग करना। पेयरिंग कहाँ सुना है तुम लोग? पेयरिंग करता है कि नहीं करता है? ब्लूटूथ से हेडफोन को पेयरिंग करता है, पेयरिंग हो रहा है ना, अटैचमेंट हो रहा है मोबाइल का ब्लूटूथ डिवाइस से, उसको कहते हैं हम लोग पेयरिंग। अब वो पेयरिंग यहाँ भी शब्द है, ठीक है, कॉल्ड सिनेप्सिस और सिंडेसिस, जिसे कि हम लोग ऑल्सो कहते हैं क्या, सिनेप्सिस नहीं तो सिंडेसिस। क्या कहते हैं? सिनेप्सिस कहते हैं, नहीं तो सिंडेसिस कहते हैं। हिंदी में कहते हैं शुभ विवाह, है ना, सिनेप्सिस और सिंडेसिस ऑफ होमोलोगस क्रोमोजोम्स, एक तरह के क्रोमोजोम्स का, ऑफ होमोलोगस क्रोमोजोम्स, एक समान के जो क्रोमोजोम्स रहेंगे उसका होगा टू फॉर्म बाईवैलेंट्स, और बनाएगा क्या, बाईवैलेंट्स बनाता है, ठीक है ना। दो क्रोमोजोम्स का क्या होगा, पेयरिंग होगा, जोड़ा आ गया, है ना, इधर से लड़का पछाया, इधर से लड़की पछाया, जोड़ा आ गया, तो इसको हम लोग कहते हैं क्या, बाईवैलेंट्स। कैसा होगा, होमोलोगस क्रोमोजोम्स, नॉट हेट्रोलोगस, ये चीज ध्यान देना, homologous chromosomes. So each bivalent is formed of four chromatids. तो प्रत्येक बाईवैलेंट्स जो होते हैं वो कितने क्रोमेटिड्स के होते हैं, चार क्रोमेटिड्स। तुमको कितना पैर है जी, दो पैर है ना, एक आदमी के पास दो टांग है, है ना, तो दो टांग है तो है क्या वो एक, ठीक है ना। तो दो डंडा का बना हुआ क्या होता है, एक क्रोमोजोम। हमने बताया था ना, दो डंडा का बना हुआ ये क्या है, एक क्रोमोजोम होता है, जो क्या है, टू सिस्टर क्रोमेटिड्स। ये क्या होते हैं, टू सिस्टर क्रोमेटिड्स। ये हो गया क्रोमेटिड्स, और एक ये क्रोमेटिड्स हो गया, one plus one two chromatids का बना हुआ। लेकिन है ये कितना क्रोमोजोम, इसको काउंट करेंगे वन क्रोमोजोम। क्लियर, यह एक क्रोमोजोम है, यानी कि एक आदमी के दो टांग है और दो हाथ है। ये दो गो हाथ हो गया और नीचे दो गो टांग हो गया, बीच में बॉडी से जुड़ा हुआ है, ठीक है ना। तो ये बॉडी से जो जो जुड़ा हुआ है तो बॉडी को कह रहे हैं क्रोमोमेयर्स, ठीक है। बीच में ये जुड़ा हुआ है, दो हाथ नीचे दो टांग, आदमी के गो एक, तो हम पूरा क्या हो गए, क्रोमोजोम। क्लियर, एक क्रोमोजोम हो गए, ऊपर हाथ दिख रहा है नीचे टांग दिख रहा है, तो ये एक हाथ और नीचे एक टांग, एक क्रोमेटिड्स, इधर एक हाथ एक टांग एक क्रोमेटिड्स, ठीक है। तो दो जोड़ा हमारा बन गया, तो टू क्रोमेटिड्स इसको कहते हैं। समझ में आ गया, याद रहेगा। और ये जो हमारा है जाइगोटीन में क्या हो गया, वहां हम लोग देखे थे मोनोवैलेंट, अभी अकेले थे, ठीक है ना। तो हम इधर रहे खड़ा ऐसे हाथ लेकर के, उधर से दुल्हनिया आ गई, दोनों आ गए, ठीक है ना। तो मोनोवैलेंट मोनोवैलेंट के हो गए बाईवैलेंट, तो दो बंदा आ गया तो बाईवैलेंट हो गया। तो दोनों क्या रहेगा, होमोलोगस, दूल्हा दुल्हन ना, है ना, बाईवैलेंट्स हो गया, दोनों का दोनों आदमी है ह्यूमन, ओके, ठीक है। तो सेम नेचर का क्रोमोजोम्स है, होमोलोगस क्रोमोजोम्स है, तो बना दिया हमारे को क्या, बाईवैलेंट्स। और each bivalent is formed of four chromatids. देख लो, एक क्रोमेटिड्स, दो क्रोमेटिड्स, तीन क्रोमेटिड्स, चार क्रोमेटिड्स, चार क्रोमेटिड्स का हो गया, ठीक है ना। क्रोमेटिड्स एंड टू सेंट्रोमेयर्स, और सेंट्रोमेयर्स ये हो गया एक सेंट्रोमेयर और ये हो गया एक सेंट्रोमेयर, माने दो गो रिंग है ना, बॉडी, दो गो बॉडी, क्लियर, दो बॉडी हो गया, चार गो आपका क्या हो गया, आपका क्रोमेटिड्स हो गया। फोर क्रोमेटिड्स टू सेंट्रोमेयर्स पाए जाएंगे। हमारे पास कितने हैं, एक आदमी के पास दो गो क्रोमेटिड्स है ना, और एक सेंट्रोमेयर्स, दिस इज सेंट्रोमेयर्स, समझ गया। अब उधर से एक आ गई, ठीक है। अब हो गया क्या, दो दो चार हो गया, माने एक इधर और एक इधर दो और उसका भी दो, ठीक है, चार क्रोमेटिड्स और टू सेंट्रोमेयर्स, सबको याद रहेगा। Number of bivalents is half to total number of chromosomes. अब नंबर ऑफ बाइवैलेंट्स, अब ये जो बाइवैलेंट्स हैं वो क्या हो जाते हैं, हाफ हो जाते हैं to total number of chromosomes का। ये जो एक लड़का है इसके पास अगर एक क्रोमोजोम है और इस लड़की के पास भी एक क्रोमोजोम है, दोनों मिलके जोड़ा बन गया, ठीक है ना। तो क्या क्या जोड़ा कहेंगे, एक लड़का एक लड़की का जोड़ा, के जोड़ा एक जोड़ा, लेकिन आदमी के गो दो गो, लेकिन जोड़ा के गो एक गो। तो जब जोड़ा एक गो है तो टोटल नंबर ऑफ क्रोमोजोम्स का नंबर ऑफ बाइवैलेंट्स हाफ हुआ ना, यानी के जोड़ा था एक जोड़ा, आदमी के दो, तो टोटल नंबर ऑफ क्रोमोजोम के गो है तो दो गो है ना, लेकिन जोड़ा के गो तो एक, तो नंबर ऑफ बाइवैलेंट्स हाफ हो गया। बाइवैलेंट्स का मतलब क्या हो गया, जोड़ा, ठीक है ना। बाइवैलेंट्स का मीनिंग क्या हो गया, जोड़ा। कंफ्यूजन एकदम साफ।
बाइवैलेंट्स का मीनिंग क्या हो गया? जोड़ा। तो जोड़ा जब बन गया तो क्रोमोजोम्स क्या हो जाएगा? आधा हो गया। क्लियर? ये चीज क्लियर हो गया। इन अ डिप्लॉयड सेल, एक डिप्लॉयड सेल में नंबर ऑफ बाइवैलेंट्स क्या होते हैं? क्रोमोजोम नंबर्स का हाफ होता है। ये क्लियर हो गया। यह बाइवैलेंट्स देखते कहाँ हैं? जाइगोटिन या जाइगोनेमा में। पहला तो देख लिया था, लिप्टोटिन में क्या हुआ है ना, क्रोमोजोम आ गया है ना, यानी लड़का स्टेज पर आ गया। आई जाइगोटिन जैसे ही आया कि लड़की आ गई तो जोड़ा बन गया है ना, तो जोड़ा बन गया तो उसको बाइवैलेंट्स कह दिए। स्टेज पर लड़का लड़की दोनों आ गया जाइगोटिन में, तो टोटल नंबर ऑफ क्रोमोजोम्स का ये क्या हो गया, यहाँ बाइवैलेंट्स क्या हो गया, हाफ हो गया, एक जोड़ा हो गया, एक का एक दो गो हो गया है ना, क्रोमोजोम दो गो, बॉडी दो गो, लेकिन जोड़ा एक। Clear? Each bivalent is formed of one paternal and one maternal chromosomes. और ये जो प्रत्येक बाइवैलेंट्स जो बनता है वो एक पैटर्नल, ठीक है ना, एक पप्पा से और एक मम्मी से आया हुआ क्रोमोजोम से। क्लियर है? इसीलिए ना मैंने कहा एक लड़का एक लड़की दोनों स्टेज पर आया, ठीक है ना, शादी हो रहा है, मरमाला डाले, ठीक है ना, वो हमको डाल दी, वो हम उसको डाल दिए, जोड़ा तैयार हो गया। तो दिस इज द बाइवैलेंट्स, ये हो गया जोड़ा। तो जोड़ा कहाँ बनता है? जाइगोटिन में। स्टेज पर जोड़ा कब आता है? जाइगोटिन में। और लिप्टोटिन में क्या होता है? दूल्हा तैयार अलग और दुल्हनिया तैयार अलग। क्लियर? तो ये हो गया आपका जाइगोटिन। अब जाइगोटिन में ये भी होता है, जब हम आ गए, वो आ गया, दोनों आ गए, ठीक है, तो हम उसको बरमाला पहनाएंगे वो हमको बरमाला पहनाएगी, है ना। तो हुआ एक शब्द आता है क्या, वरमाला। जब दूल्हा दुल्हन स्टेज पर आया तो वहां वरमाला भी आ जाएगा। आ ये वरमाला को हम लोग कहते हैं क्या, कहते हैं pairing and synapsis of meiosis, इसको कहते हैं सिनेप्टोनेमल कॉम्प्लेक्स। सोचिए, अब जिसको हम हिंदी में कहते हैं जयमाला, वरमाला, उसको यहां कहता है क्या, सिनेप्टोनेमल कॉम्प्लेक्स। ये देखिए सिनेप्टोनेमल कॉम्प्लेक्स है, ठीक है ना, यानी जयमाला से हम दोनों एक दूसरा बंध गए, वो हमको पहना दिए, हम उसको पहना दिए, तो माला से बंध गए ना, तो ऐसी बंध जाता है, ठीक है ना, सिनेप्टोनेमल कॉम्प्लेक्स में। ये बहुत इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से दिखाया हुआ यह स्ट्रक्चर है, ठीक है ना। तो फर्दर उसके बाद क्या हुआ, condensation of chromosomes and moving away of esters. अब क्या होगा, कंडेंसेशन ऑफ क्रोमोसोम्स का, हम उसके तरफ गए, वो हमारे तरफ आए, दोनों सट गए, दोनों दूसरे को माला बना दिए। और जितना भी बाराती जाए दूर जो, सब दूर जो, एस्टर्स वगैरह दूर दूर जाकर पटाखा छोड़िए, तो एस्टर्स जो है वो दूर जाएगा, ये पटाखवा जो है ना ये कहाँ रहेगा, दूर रहेगा, और हम दोनों आसपास एक दूसरे को माला पहनाएंगे, और वो माला जो होगा वो क्या है, सिनेप्टोनेमल कॉम्प्लेक्स। तो ये सिनेप्टोनेमल कॉम्प्लेक्स कहाँ दिखाता है, जयमाला में। कहाँ, दोनों मियाँ बीवी स्टेज पर आया हुआ है, ठीक है, under electronic microscope. Electronic microscope से जब देखा, एक लड़का एकदम इलेक्ट्रॉनिक माइक्रोस्कोप लगे देख रहा है, अरे ये जयमाला थोड़ी है, तो सिनेप्टोनेमल कॉम्प्लेक्स है, पूरा दोनों गठबंधन बन गया। A filamentous ladder like nucleoproteins complex, एक फिलामेंटस लैडर लाइक सीढ़ी की तरह, ठीक है ना, लैडर लाइक सीढ़ी की तरह न्यूक्लियोप्रोटीनस कॉम्प्लेक्स बन जाता है, जिसको कि कहते हैं सिनेप्टोनेमल कॉम्प्लेक्स। कैसा बनता है? सीढ़ी की तरह एकदम दोनों में, है ना, एकदम दिल से दिल एकदम जुड़ने लगा। माला तो जुड़बे किया और दोनों के देश से रे निकल रहा है एक दूसरा से, और दोनों एकदम जुड़ गया, है ना। यही है सिनेप्टोनेमल कॉम्प्लेक्स, दोनों के दिल में प्यार उमड़ बैठा। क्लियर? और वो दिखाई कैसे देगा? इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से, ऐसे नहीं दिखाई देगा। Is observed between the homologous chromosomes. It forms a structural basis for pairing and synapsis of meiotic chromosomes. और यही जो है बनाता है स्ट्रक्चरल बेसिस, ठीक है ना, क्या बनाता है? Structural basis for pairing and synapsis of meiotic chromosomes. और इसी के आधार पर आगे की जिंदगी अब चढ़ेगी, है ना, जयमाल हो जाएगा उसके बाद ही ना कुछ होगा। तो स्ट्रक्चरल बेसिस जो है यह आपका कौन बनाता है? सिनेप्टोनेमल कॉम्प्लेक्स। सिनेप्टोनेमल कॉम्प्लेक्स ही जो है वो क्या बनाता है, जल्दी बताओ? स्ट्रक्चरल बेसिस किसके लिए? आगे मंडप पर जाने के लिए, फॉर पेयरिंग, है ना, मंडप पे जाने के लिए, and synapsis of meiotic chromosomes, कि मिया सिनेप्सिस होगा भाई, है ना, यानी प्रेम मोहब्बत बढ़ता जाएगा। चलो जयमाला हो गया, अब आगे का प्रोसेस पंडित जी बढ़ाएगा। तो पंडित जी जब आगे का पढ़ाएगा तो उसके लिए पंडित जी को आना पड़ेगा। अब पंडित जी आएगा कब? जब पैकिटीन या पैकिनेमा, तब वो जैसी पंडित जी आएगा, पंडित जी का प्रवेश हुआ तो उस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं पैकिटीन या पैकिनेमा। ओके, तो पंडित जी जब आएंगे तो वहां पर क्या होगा? It is also called thick threaded stage. तो इस समय भी दोनों की दोस्ती पूरी बढ़ी हुई है, तो इसको भी हम लोग कहते हैं क्या? थिक थ्रेडेड स्टेज, ठीक है ना। अब देखिए लिप्टोटीन पढ़े थे आप सबसे पहले, है ना। लिप्टोटीन कैसा था? थिन थ्रेडेड स्टेज, थिन पतला, क्या क्या अकेले थे, ठीक है। अब क्या हुआ, स्टेज पर चढ़ गए तो दिल में गुलगुल्ला उठे लगा, उधर से लड़की भी आ गई, जयमाल होने लगा, तो इसको कहने लगा योग्ड थ्रेडेड स्टेज। संबंध बनता जा रहा है, जयमाल वगैरह हुआ जाइगोटिन में। अब जाइगोटिन में इतना हो गया, अब आगे पंडित जी भी आ गए, तो संबंध अब आओ गहरा होगा, क्योंकि पंडित जी अब समधि मिलन भी कराएंगे। तो it is also called thick threaded stage. तो इसको हम लोग कहते हैं थिक थ्रेडेड स्टेज, यानी कि अब गठबंधन आओ मजबूत होगा, काहे कि ढेर सारा मंत्र पढ़ा जाएगा। तो this is thick threaded stage. It involves, इसमें क्या होगा? कंडेंसेशन ऑफ क्रोमोजोम्स, और कम क्रोमोजोम्स का कंडेंसेशन हुआ, हुआ ना, दोनों का कभी हस्त मिलाप होगा, कभी कुछ होगा। पंडित जी पूरा पूजा कराएगा, है ना। यानी कंडेंसेशन ऑफ क्रोमोजोम्स और बढ़ गया पंडित जी की उपस्थिति में, यानी पैकेटिन और पैकीनेमा में, तो कंटिन्यू बढ़ता जा रहा है। Clear? Each chromosome is now visibly formed of two sister chromatids joined at centromere and is called a dyad. अब क्या हुआ, दोनों मियाँ बीवी बैठ गया मंडप में, तो दिखने लगा अरे जोड़ी तैयार हो गया, है ना, और दोनों में गठबंधन हो गया, दोनों में गठबंधन भी हो गया, यानी ज्वाइंट हो गया दोनों सेंट्रोमेयर से। दोनों मियाँ बीवी है जो इस सेंट्रोमेयर से क्या हो गया, ज्वाइंट हो गया। तो ये जो गठबंधन बन गया, तो इस गठबंधन को हम लोग कहने लगे क्या, डायाड। क्या कहते हैं इसे? इसे कहते हैं D Y A D, dyad, जोड़ी तैयार। अब जैसे डायाड बना, each bivalent has two dyads, और प्रत्येक बाईवैलेंट्स के पास क्या है, टू डायाड्स है, and is called a tetrad, ठीक है ना, और उसे कहते हैं क्या, टेट्राड करते हैं। प्रत्येक बाईवैलेंट्स के पास दो डायाड्स हैं, इसलिए इसको कहते हैं टेट्राड्स। ये याद रखेंगे कि टेट्राड किसे कहते हैं। टेट्राड में क्या हो गया, दो बाईवैलेंट्स रहेंगे। एक टेट्राड में कितने बाईवैलेंट्स रहते हैं, टू। क्यों रहते हैं? क्योंकि भाई मेरे को एक साली भी है और मेरा छोटा भाई भी है, वो भी शादी करने को तैयार है, है ना। तो एक टेट्राड को दो बाईवैलेंट्स होते हैं, ठीक है। तो each bivalent has two dyads and is called a tetrad. प्रत्येक बाईवैलेंट्स के पास दो डायाड्स होते हैं, ठीक है, और इसलिए हम लोग उसे कहते हैं टेट्राड्स, यानी हम दोनों के जोड़ी और हमार भाई के हमार साली के साथ जोड़ी, टेट्राड हो गया। अब क्या है, पैकेटिन हो चल रहा है, हस्त मिलाप होगा, यानी क्रॉसिंग ओवर चलेगा, है ना, crossing over. Sometimes exchange of genes और crossing over between two non sister chromatids of homologous chromosomes occurs at X shaped point called recombination nodules. और रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल्स का फॉर्मेशन होने लगा, क्रॉसिंग ओवर होने लगा, हस्त मिलाप होने लगा, है ना। तो उसको कहते हैं हम लोग क्या, हस्त मिलाप को कहते हैं क्रॉसिंग ओवर। क्लियर? हस्त मिलाप होने लगा, क्रॉसिंग ओवर, जिसको कि कहते हैं recombination nodules. Recombination nodules form होने लगा पैकेटिन और पैकिनेमा में। ये तो पंडित जी ही करा सकता है, दूसरा कोई नहीं करा सकता है। तो रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल्स कब पाया जाएगा? जब आपका पैकेटिन और पैकिनेमा रहेगा, यानी पंडित जी की उपस्थिति में, which appears on the synaptonemal complex, और वहां सिनेप्टोनेमल कॉम्प्लेक्स और दिखाई देगा, है ना, संबंध और गाढ़ा हुआ। It is an enzymatically controlled process and is regulated by. अब दिल में तो बहुत प्रेम निकलने लगा। तो ये पूरा का पूरा जो प्रेम है ना, जो एंजाइमेटिकली कंट्रोल होता है, कैसे एंजाइमेटिकली कंट्रोल, और वो जिससे रेगुलेट होता है, जिसको कंट्रोल कर रहा है वो एंजाइम, वो कहते हैं रिकॉम्बिनेज एंजाइम। क्या कहते हैं? रिकॉम्बिनेज एंजाइम। याद रखना है, है ना। ये जो पंडित जी मिलाप करा रहा है ना, अभी हस्त मिलाप हुआ ना, तो रिकॉम्बिनेज एंजाइम के द्वारा पूरा दिल में गुलगुल्ला उठता है, है ना। रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल्स, हस्त मिलाप जारी है, सिनोप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स तैयार है। ये सब चीज पंडित जी की उपस्थिति में। Moving away of esters, esters लोग और दूर होते गए, है ना, समधी जी दूर होते जाइए, अब दोनों मिल रहे हैं। तो moving away of esters, esters continue दूर होते जा रहा है, दोनों समधी दूर होते जा रहा है, और मियाँ बीवी सटते जा रहा है, क्योंकि उसका काम अब कम है ना, रोल कम है। शुरू शुरू रोल था डिप्लोटीन, अब जब पैकेटिन हो गया, गठबंधन हो गया, तब क्या होगा, डिप्लोटीन आएगा, है ना। अब आगे फेरा वगैरह होगा। डिप्लोटीन या डिप्लोनेमा, जिसे कि हम लोग कहते हैं डबल थ्रेडेड स्टेज, है ना। अभी तो हम लोग देखे थे थिक थ्रेडेड स्टेज कौन था, पैकेटिन। जब पंडित जी आए तो थिक थ्रेडेड हो गया, अब हस्त मिलाप हो गया, है ना, तब आओ प्यार बना, तो इसको कहते हैं डबल थ्रेडेड स्टेज, प्यार और बढ़ गया, परवान पर है, और यह लॉन्गेस्ट ड्यूरेशन है। अब क्या है ना, ब्याह करे में बड़ी लंबा समय लगेगा, तो लॉन्गेस्ट ड्यूरेशन है। आज यहाँ जितना तरह के, जितना तरह के, जितना भी तरह के जो अलबल है सब दूर हो जाओ, जितना भी चीज़ है सब दूर हो। अब दोस्ती और गाढ़ा, है ना, सिंदूर उंदूर दान होगा, है ना, तो और संबंध बनेगा, तो बाकी सब चीज़ें जो है ना वो हटते जाएगा। यानी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जितना भी पर्दा है सब हटेगा, सब पर्दा हट रहा है। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एक पर्दा हटाओ, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्या है, पर्दे ना है, पर्दा हटाओ। And nucleoli start appearing, nuclear membrane और न्यूक्लियोलाई नामक दोनों का दोनों पर्दा स्टार्ट हो जाएगा हटने के लिए, ठीक है ना, और सिंदूरदान शुरू होगा। तो सिंदूरदान जो शुरू होता है वो कब होता है, आपको डिप्लोटीन में, है ना, दान हुआ डिप्लोटीन, डिप्लोनेमा, जिसको कि डबल थ्रेडेड स्टेज कहते हैं, और गाढ़ा होगा कैसे, सिंदूरदान से। वो कैसे होगा, पर्दा हटेगा, तो पर्दा खुला, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और न्यूक्लियोलाई जो है वो डिसअपियर कब होंगे, स्टार्ट करना कब शुरू करते हैं ये दोनों डिसअपियरिंग, ये शुरू कर देते हैं डिप्लोटीन में। Clear. Desynapsis of homologous chromosomes begins due to dissolution of synaptonemal complex. और अब जयमाल उमाल का कोई जरूरत नहीं है, बरमाला निकालो यार, हटाओ, अब तो सिंदूरदान हो रहा है, है ना। तो अब बरमाला हट चुका है, जयमाला हट चुका है, यानी डिसोल्यूशन ऑफ सिनेप्टोनेमल कॉम्प्लेक्स, यानी बहुत सारी चीजों को हटाया जाता है किस में, इस डिप्लोटीन या डिप्लोनेमा में, ठीक है ना। और इसमें क्या-क्या चीज हटाया जाता है, ध्यान देने का चीज है कि इसमें क्या-क्या चीज डिसअपियर होता है। फर्स्ट डिसअपियर होने वाला ऑब्जेक्ट है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। एक तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन आपका डिसअपियर होगा ऑर्गेनेल, दूसरा न्यूक्लियोलाई डिसअपियर होगा, और तीसरा जो जयमाला पहने हुए हो वो भी हटाओ, अब उसका जरूरत नहीं है। डिजोल्यूशन ऑफ सिनोप्टोनेमल कॉम्प्लेक्स, ये भी डिजोल्यूव, डिजॉल्व हो जाता है, ठीक है। अब क्या है, संबंध हो गया है ना, तो अब क्या होगा, फेरा होगा, है ना। अब फेरा दान फेरा वगैरह लगने लगा, तो the separation is however not completed and they remain attached at one और मोर एक्सेप्ट पॉइंट, ठीक है ना। अब क्या हुआ, फेरा लेना शुरू किया है ना, तो जब फेरा लेगा तो एक्सेप्ट पॉइंट होगा, गला लगेगा और ऐसे करके फेरा देता है, है ना, चारों तरफ घूमना शुरू किया। तो वो फेरा वाला जो रस्म है ना, फेरा का जो रस्म जो कहते हैं हम लोग हिंदी में विवाह में, वो डिप्लोटीन में ही शुरू हो जाता है, ठीक है ना। सिंदूर दान हुआ, फेरा होगा, यानी एक्स शेप्ड पॉइंट शुरू होगा, जिसको कि हम लोग कहते हैं किस्माटा। जहां जहां दोनों का सटेगा बॉडी एक दूसरे के साथ, ठीक है ना, क्रोमोजोम का, उस पॉइंट को कहते हैं किस्माटा। जैसे ये है किस्माटा है, यहां यहां सटा तो ये हो गया किस्माटा हो गया, ठीक है ना, वो हो गया किस्माटा। तो किस्माटा जो है ये फॉर्म करता है कहां, आपको डिप्लोटीन में, ठीक है ना। इसी दौरान फिर फॉर्म करता है where crossing over has occurred, जहां जहां क्रॉसिंग ओवर होगा उसे ही हम लोग कहते हैं किस्माटा। Number of chiasmata depends upon the length of chromosome. अब ये किस्माटा जो है डिपेंड करता है कि दूल्हा दुल्हन की लंबाई कितना है, ठीक है ना, दूल्हा दुल्हन की लंबाई पर डिपेंड करता है number of chiasmata. Number of chiasmata किस पर डिपेंड कर रहा है, लेंथ ऑफ क्रोमोजोम पर। और the chiasmata start moving towards the ends of chromosomes called terminalization. जब फेरा कंप्लीट हो जाएगा तो किस्माटा भी हटना शुरू हो जाएगा, यानी धीरे धीरे किस्माटा जो है ये खिसकते जाता है एंड की तरफ, ठीक है ना, जिसको कि हम लोग कहते हैं क्या, टर्मिनलाइजेशन। इसको क्या कहेंगे, टर्मिनलाइजेशन। यानी अब टर्मिनलाइज करो भाई, बहुत हो गया फेरा, ठीक है, अब विदायगी होगा। तो यानी टर्मिनलाइजेशन का प्रोसेस शुरू होने लगा, रोवा करनी चालू हो गया फेरा के बाद तुरंत, तो टर्मिनलाइजेशन शुरू हुआ। किस्माटा भी होवे किया था कि टर्मिनलाइजेशन भी शुरू होना शुरू होता है। और उसमें क्या होता है कि किस्माटा जो है वो आपको लास्ट पॉइंट की तरफ खिसकना शुरू कर देता है, ठीक है ना।
एंड ऑफ क्रोमोसोम की तरफ मूव करता है। अब भाई सिंदूरदान हो गया, फेरा हो गया, ठीक है, और टर्मिनलाइजेशन का प्रोसेस शुरू हो गया, विदागी का प्रक्रिया शुरू हुआ Prophase 1 में। तो इट इन्वॉल्व्स, अब इसके बाद जो पांचवा स्टेज है वो डायाकाइनेसिस। अब डायाकाइनेसिस क्या है? विदाई है, तो विदागी लड़की का होगा, ठीक है। तो यहाँ लड़की कौन है? क्रोमोजोम है। लड़का कौन है? क्रोमोजोम है। तो नंबर 1, सबसे पहला टर्मिनलाइजेशन कंप्लीटेड होगा। अब टर्मिनलाइजेशन कंप्लीटेड हो गया, रोबा करनी बड़ी चालू हो गया है ना, तो कंप्लीटेड होगा और टर्मिनलाइजेशन इसमें कंप्लीट होगा। So the non sister chromatids are in contact with each other at और near their telomeres, so the bivalents appear ring like, और बाइवैलेंट्स जो है वो रिंग लाइक अपीयर होना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। Complete disappearance of nuclear membrane, पूरी तरह से पर्दा अब हट चुका है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसअपियर हो चुका है, और न्यूक्लियोलाई, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और न्यूक्लियोलाई जिसका कि आपका डिसअपियरेंस शुरू हुआ था किसमें, डिप्लोटिन में, है ना, काहे कि सिंदूरदान शुरू हो गया था, इसलिए अब डायाकाइनेसिस में जाकर के क्या होगा, विदागी समारोह शुरू हो गया, तो सब तरह के पर्दा हट गया। अब सारा बात, सारा चीज अब लड़का वाला लड़की को, लड़की वाला लड़का को बता दिया जाता है। यानी डिसअप-, डिसअपियरेंस जो है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन का और न्यूक्लियोलाई का पूरी तरह से गायब हो चुका है, पर्दा पूरी तरह से अब हट चुका है, शादी संपन्न हो चुका है। Formation of spindle as in mitosis, और स्पिंडल का फॉर्मेशन चालू हो जाएगा, ये स्पिंडल का फॉर्मेशन भी चालू हो जाएगा, यानी कि अब समधि मिलन भी शुरू होगा। दोनों समधि एक दूर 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 बैठल है, एगो इधर बैठल है, एगो इधर बैठल है स्टर्स, ठीक है ना। लेकिन अब हो गया भाई कि हम लोग तो बन गए परिवार, ठीक है। तो फॉर्मेशन ऑफ स्पिंडल, स्पिंडल का फॉर्मेशन कहाँ होगा, ससुर का साहब का, ससुर साहब का दिल कहाँ मिलेगा, स्पिंडल ससुर साहब है, इनका दिल मिलेगा कब, डायाकाइनेसिस में, विदागी के बाद, ठीक है ना। टर्मिनलाइजेशन कंप्लीट हुआ, चलो भाई विदागी की प्रक्रिया कम क-, कंप्लीट करो, जितना भी तरह का आपका न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, न्यूक्लियोलाई है, सब डिसअपियर हो चुका है पूरी तरह से, अब कोई पर्दा नहीं है, किसमें, डायाकाइनेसिस में। और स्पिंडल का फॉर्मेशन कहाँ होता है, डायाकाइनेसिस में। तो इस तरह से शुभ विवाह की पूरी प्रक्रिया यानी Prophase 1 कंप्लीट हुआ, ठीक है ना। हम लोग देख लिए Prophase 1। Prophase 1 में हम लोगों ने देखा क्या, लिप्टोटिन, क्लियर है, दूल्हा आया स्टेज पर, दुल्हन आई आती है, कंडेंसेशन होता है, ठीक है, species specific number of chromosomes है, इतना क्रोमोजोम्स मेरे पास है, है ना, हर एक स्पेसिफिक स्पेसीज का अलग अलग क्रोमोजोम्स होता है। उसके बाद आपका क्या हुआ, जाइगोटिन हुआ, जाइगोनिमा, शुभ विवाह शुरू होता है, ठीक है ना, सिनेप्सिस होता है, बरमाला होता है। जाइगोटिन में के बाद क्या होता है, पैकिटिन होता है, पैकिनेमा पंडित जी आते हैं, ठीक है, जयमाल उमाल पढ़ना शुरू किए कि हमारे भाई वो आकर के कहता है ब्याह करेंगे, तो क्या हो गया, टेट्राड बन गया। अभी एक जोड़ा था, अब एक जोड़ा और टेट्राड का फॉर्मेशन हो गया, किसमें, आपका पैकेटिन में, पंडित जी की उपस्थिति में, ठीक है, ये हो गया। रिकॉम्बिनाइज एंजाइम, ये भी काम करने लगा, अब एंजाइम भी पूरा काम करने लगा, क्लियर है। मूविंग अवे ऑफ एस्टर्स, दोनों सब जी दूर दूर जाके बैठ गए, हटिए भाई आप लोगों का काम खत्म है, पंडित जी का शादी विवाह आप सब होगा, ठीक है ना, अब मारा पीटी नहीं चलेगा। डिप्लोटिन आ गया, डिप्लोनेमा डबल थ्रेडेड स्टेज, ये क्या हुआ है, लॉन्गेस्ट ड्यूरेशन है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और न्यूक्लियोलाई डिसअपियरिंग होना शुरू हो जाता है, क्लियर है, यानी पर्दा हटना शुरू हो गया किसमें, डिप्लोटिन में, डिप्लोनेमा में। और उसके बाद यहाँ फेरा भी लगना शुरू हुआ, एक्सेप्ट पॉइंट, किस्माटा गठबंधन हो रहा है तो फेरा लग रहा है, किस्माटा का फॉर्मेशन हो रहा है, और टर्मिनलाइजेशन भी शुरू होने लगेगा। जैसे ही आपका सिंदूरदान वगैरह होगा, फेरा लगेगा, सिंदूरदान होगा कि आपका विदागी का भी प्रक्रिया दूसरा तरफ चालू कर देगा, ठीक है ना। तो टर्मिनलाइजेशन का प्रोसेस भी शुरू हो जाता है डिप्लोटिन में। और इसके बाद जैसे ही ये खत्म होता है कि तो लास्ट प्रोसेस है शादी का, डायाकाइनेसिस। इसमें क्या होगा कि स्पिंडल फॉर्मेशन होगा, है ना, स्पिंडल फॉर्मेशन हो गया, दोनों समझी दूर दूर बैठे है लेकिन दोनों में बातचीत शुरू हो गया, ठीक है ना, तो स्पिंडल फॉर्मेशन होने लगा, ठीक है, अक्षत उच्छत बिगाने लगा, वो अक्षत वगैरह स्पिंडल हो गया। आपका पूरी तरह से पर्दा हट चुका है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और न्यूक्लियोलाई पूरी तरह से यहाँ डिसअपियर हो जाएंगे, जो कि डिसअपियर होना यहाँ शुरू हुआ था डिप्लोटिन में, वो डायकोनिसिस में पूरी तरह से गायब हो जाएंगे। टर्मिनलाइजेशन कंप्लीट होगा, विदागी कंप्लीट होगा, लड़का लड़की को लेकर के जाने की तैयारी शुरू होगी। और यहाँ पर जाके Prophase 1 कंप्लीट होगा और इसके बाद जो है वो शुरू होता है मेटाफेज 1। तो मेटाफेज 1 अगले क्लास में, तब तक आप लोग इसको एक बार दो बार रिवीजन कर लो। Thank you.